ऑल राइट गाइज, तो फटाफट से हम लोग R U H S B S C nursing 2024 series number A का paper solution कर देते हैं। सो पहला क्वेश्चन में आपको तीन कैपेसिटेंस दिए हुए हैं, कैपेसिटर दिए हुए हैं, उनको आपको रेशियो निकालना था C S upon C P. तो इसका आंसर आता है आपके A answer one ratio fifteen. Second number question है the positive temperature coefficient of resistance is for आपके कॉपर के लिए पॉजिटिव होता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो एक अनंत लंबे सीधे तार के एक एम्पियर धारा प्रवाहित करने पर इसमें एक मीटर की दूरी पर उत्पन्न आपको मैग्नेटिक फील्ड पूछा है, तो इसका आंसर आपके सी होता है टू गुना टेन की पावर माइनस सेवन। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो जब एक विद्युत द्विध्रुव आपके एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है, electrical dipole is kept in a uniform electric field, then for what value of angle between P and E, so will talk will be maximum. So maximum कब होगा? जब साइन थीटा का मान 90 डिग्री होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, यदि एक समतल उत्तल लेंस में उत्तल सतह की वक्रता त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है, in a plane convex lens the radius of curvature of the convex surface is 10 centimeter and the focal length of lens is 30 centimeter, then the refraction index of the material of lens will be आपके 1.33 आंसर आ जाता। नेक्स्ट मैं बात करूं तो प्रकाश की किरण आपके 60 डिग्री प्रिज्म पर न्यूनतम विचलन minimum deviation position the angle of refraction of the first face of the prism is, prism के प्रथम फलक का अपवर्तन कोण क्या होगा तो 30 डिग्री इसका आंसर आ जाता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी आपके 25 सेंटीमीटर है, यदि अंतिम छवि न्यूनतम स्पष्ट दूरी पर बनती है तो 5 सेंटीमीटर आपके फोकल लंबाई वाले सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्तन शक्ति क्या होगी, सो इसका आंसर आपके 6 आ जाता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं यंग के प्रयोग में फ्रिंज चौड़ाई आपके 0.2 mm दी हुई है, यदि प्रकाश की तरंग दैर्ध्य को 10 सेंटीमीटर प्रतिशत तक बढ़ाया जाए और स्लिटों के बीच की पृथक्करण को भी 10 सेंटीमीटर परसेंटेज बढ़ाया जाए तो फ्रिंज चौड़ाइयों का अनुपात आपके क्या होने वाला, फ्रिंज चौड़ाइयाँ आपके क्या होने वाली। सो आपके तरंग दैर्ध्य भी 10% बढ़ा रहे हो और आप क्या बढ़ा रहे हो, स्लिटों के बीच की दूरी भी 10% बढ़ा रहे हो, तो आपके कोई भी चेंजेस नहीं रहने वाला, जो पहले थी 0.2 mm वो वही रहने वाली। सभी विवर्तनों की फ्रिंज होती हैं असमान चौड़ाई की, आपके अनइक्वल विड्थ। नेक्स्ट हाइजेनबर्ग की द्वितीयक तरंगों का सिद्धांत आपके उपयोग ये खोजने के लिए किया जा सकता है तरंग अग्र ज्यामिति के रूप में, वेव फ्रंट ज्योमेट्रिकली।
पदार्थ का अपवर्तनांक ध्रुवीकरण कोण की स्पर्श रेखा के बराबर होता है, यह आपके ब्रूस्टर ने बोला था। किसी प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबक चुंबकीय संवेदनशीलता परम तापमान के साथ बदलती है, सो टी के साथ अपरिवर्तित रहती हैं, ये आपको ध्यान में रखना। प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय संवेदनशीलता परम तापमान के साथ बदलती रहती है, सो टी के साथ अपर remains unchanged with T. Next मैं बात करूँ तो एनसीआर सर्किट में आपको रेजिस्टेंस दिया है, आपको इंडक्टेंस दिया है, आपको कैपेसिटेंस दिया है, फोर्टीन वो forty volt, thirty volt and sixty volt. तो आपके मेन सोर्स की वोल्टेज क्या होगी, सो होगी आपके फिफ्टी वोल्ट। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो आपके फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है, निम्नलिखित में से किस विद्युत चुम्बकीय तरंग की आवृत्ति सबसे अधिक होती है, तो गामा किरण की आवृत्ति सबसे अधिक होती है। नेक्स्ट मैं बात करूँ, यदि दिए गए कण समान वेग से चल रहे हैं तो अधिकतम डे ब्रोगली तरंग दैर्ध्य किसके लिए होगी, maximum de Broglie wavelength will be for B particle. Next अगर मैं बात करूँ, जब सिक्स इलेक्ट्रोवोल्ट ऊर्जा वाले फोटोन किसी सतह पर आपतित होते हैं, गिरते हैं, the maximum kinetic energy of photo electron emitted from a surface when photon of energy six electrovolt, proton of electric six electrovolt four electrovolt volt में निरोधी विभव पूछा है तो वी नोड आपके हो जाएगा फोर। अगर बात करूँ समसंख्यक आइसोटोन्स में समान संख्या में कौन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं। निम्नलिखित में रेडियो धर्म क्षय में आपके कितने अल्फा और बीटा कण उत्सर्जित होते हैं, सो एट और सिक्स। नेक्स्ट मैं बात करूँ तो दिष्टकारी रेक्टिफायर का कार्य क्या है, तो ये एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, ये एसी को to convert AC to DC. Next मैं बात करूँ तो यदि पी प्रकार के अर्धचालक आप प्राप्त किया करना है तो आपको क्या करना होगा, तो शुद्ध सिलिकॉन में आपको गैलियम मिलाना होगा। आप यहाँ इंडियम होता तो भी आंसर आता है इंडियम, गैलियम, बोरॉन, तीन आपको याद होंगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो द्रव्यमान संख्या वन और सिक्सटी फोर वाले दो नाभिकों की त्रिज्याओं का अनुपात, what is the ratio of radii of the two nuclei with mass number one and sixty four, तो इसका आंसर आ जाएगा वन बाय फोर। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो यदि किसी परिनालिका में घुमाव की संख्या दोगुनी कर दी जाए तो कुंडली में स्वप्रेरकत्व में क्या परिवर्तन होगा, तो चार गुना किरचॉफ का पहला नियम आपके आवेश संरक्षण पर, आवेश संरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ twenty four number question series number A का, तो इसमें आपके कौन सा चुंबकीय क्षेत्र का गुण है, which is the following of is property of magnetic field, तो ये गतिमान आवेश कण की दिशा बदल सकता है, it can change direction of a moving charge. Next अगर मैं बात करूँ तो गॉस का नियम में क्यू का अर्थ होता है दी गई सतह के भीतर की कुल चार्ज। आपके in Gauss formula Q stands for total charge within given surface. Next अगर मैं बात करूँ ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन की, तो ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन निम्नलिखित में से किसका ध्रुवीकरण नहीं किया जा सकता, तो ध्वनिकरण का, ध्वनि तरंगों का आपके ध्रुवीकरण नहीं किया जा सकता अल्ट्रासोनिक नेक्स्ट मैं बात करूँ तो एक दूरबीन बनाने के लिए पाँच सेंटीमीटर और पचास सेंटीमीटर फोकल, तो ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन का आपके आंसर हो जाता है फिफ्टी सेंटीमीटर। अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट, एक संधारित्र की क्षमता आपके टू पी को फेराडे, संधारित्र में विद्युत विभव आपको टेन की बारह घात बारह वोल्ट पर सेकंड के मान से बदल रही तो विस्थापन धारा का मान टू एम्पीयर हो जाता है। नेक्स्ट अगर मैं क्वेश्चन की बात करूँ तो आंतरिक परावर्त अर्धचालक में इलेक्ट्रॉन और छिद्रों का घनत्व पूछा तो एक्स बराबर वाई, इसका डी आंसर राइट हो जाता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो परमाणु प्रतिक्रियाओं में इसका संरक्षण होता है। तो परमाणु प्रतिक्रियाओं में आप लोग जानते हैं द्रव्यमान, ऊर्जा और गति, सापेक्ष ऊर्जा, तीनों का आपके संरक्षण होता है। In nuclear reaction there is conservation of mass, energy and momentum. इसके सॉल्व मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ तो इसलिए फास्ट फास्ट चल रहा हूँ, आगे भी फास्ट फास्ट चलूँगा आपके ताकि टाइम खराब ना हो। एक ट्रांसफार्मर का उपयोग टू आपके 250 वोल्ट एसी मेन से 100 वोल्ट पच्चीस वोल्ट लैंप को जलाने के लिए किया जाता है। मुख्य केबल में धारा 0.5 एम्पियर है। ट्रांसफार्मर की दक्षता पूछी तो 80 परसेंट आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, तो 32 नंबर का आपके आंसर आ जाता है, 32 का आपके आंसर आ जाता है सी, तालाब की आभासी और वास्तविक गहराई के बीच का अंतर। ये तो आपके एग्जाम्पल अपवर्तन का है तो ये आपका गलत होगा और इसी के साथ ही आंसर सही हो। Difference between apparent and real depth of pond. Next अगर मैं बात करूँ तो प्रति न्यूक्लियन औसत बंधन ऊर्जा इसके नाभिक के लिए अधिकतम होती है, सो डी ऑप्शन इसमें राइट हो जाता है। अब हम केमिस्ट्री पे आ जाते हैं। सो केमिस्ट्री में आपके थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन सा विलयन आदर्श विलयन आपके नहीं है। आदर्श विलयन आइडियल सॉल्यूशन का एग्जाम्पल नहीं पूछा तो क्लोरोफॉर्म एंड एसीटोन का मिश्रण, mixture of chloroform and acetone. Next अगर मैं बात करूं तो एक विलयन का परासरण दाब बढ़ता है यदि घुलनशील पदार्थों की संख्या बढ़ाई जाए, यदि घुलनशील पदार्थों की संख्या बढ़ाई जाए, number of moles of solute is increase. यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पर जाइए, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। प्लेटिनम इलेक्ट्रोड का उपयोग करके तनु सल्फ्यूरिक एसिड के इलेक्ट्रोलाइसिस का पर एनोड पर प्राप्त होता है, तो थर्टी सिक्स नंबर का आपका आंसर हो जाता है ऑक्सीजन। नेक्स्ट अगर बात करूँ लेड स्टोरेज बैटरी में प्रयुक्त इलेक्ट्रोलाइट है, electrolyte used in lead storage battery is S two S O four, S two S O four thirty eight. Next question thirty eight number देखें तो पीएच बराबर वन विलयन में डूबा हुआ आपके हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, तो इसका आंसर हो जाता है minus zero point zero five nine minus zero point zero five nine the electro potential of hydrogen dipped in solution of pH one is that is आपके थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन आ जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा संक्रमण तत्व प्लस दो से प्लस सात तक की सभी ऑक्सीकरण अवस्थाएँ दर्शाता है? तो आपके मैग्नीज होता है, सभी ऑक्सीकरण अवस्थाएँ दर्शाता है। थर्टी नाइन का आपके डी आंसर सही हो जाता है। थर्टी नाइन का डी आंसर सही। बिजली के तार बनाने के लिए आपके निकल का प्रयोग किया जाता है, आप लोग जानते हैं निकल बहुत ही कॉमन है। बिजली के तार बनाने मोर लवण में आपके पानी के अणुओं की संख्या छः होती है, मोर लवण में पानी की अणुओं की संख्या छः होती है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो रासायनिक अभिक्रिया में प्रवेश करने के लिए अणुओं की न्यूनतम ऊर्जा संगुटिक ऊर्जा, न्यूनतम ऊर्जा थ्रेशोल्ड एनर्जी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो आपके सामान्य फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, सामान्य रासायनिक परिवर्तन के लिए two A plus two B उत्पाद ए को गायब होने की दर आर वन और बी की आर टू है, तो आर वन और are to की दरें किस प्रकार संबंधित है? तो forty number three number question का आंसर हो जाएगा सी आर वन बराबर। और नेक्स्ट मैं बात करूँ तो निम्नलिखित में से कौन सा लिगेंड एक दंतु का एग्जाम्पल नहीं है? So C two O four two minus आपके एक दंतुक लिगेंड का एग्जाम्पल नहीं है। नेक्स्ट नंबर निम्नलिखित में से कौन सा आपके विल उत्प्रेरक हैं विल्किंस, सो जिसका उपयोग एल्किन के हाइड्रोजन के लिए किया जाता है। सो ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका फोर्टी फाइव क्वेश्चन में सही होता है। निम्नलिखित में से किसका क्वथनांक उच्चतम होता है? सो क्वथनांक आपके उच्चतम होता है, ए ऑप्शन राइट हो जाता है। ये मैंने आपको वन लाइनर में करवाया भी था, तो ये आपका फोर्टी सिक्स में ए आंसर सही है। जब फिनोल ब्रोमीन जल के साथ अभिक्रिया करता है तो परिमाण परिणाम आपके क्या होता है? तो सफ़ेद अवक्षेप, वाइट प्रेसिपिटेट। अगर बात करूँ तो निम्नलिखित में से सरल ईथर को पहचाने, सरल ether option number D forty eight का option number D C six H five O C six H five. Next अगर बात करूँ तो कार्बोक्सिलिक अम्लों का एस्टरीकरण एक आपके कौन सी प्रतिक्रिया है? सो नाभिकीय प्रतिस्थापन, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो वुड स्पिरिट निम्नलिखित का आपके दूसरा नाम है, मेथेनॉल का दूसरा नाम है आपके वुड स्पिरिट। प्राथमिक फिफ्टी नंबर क्वेश्चन का आंसर आपके सी हो जाता है। प्राथमिक एरोमेटिक एमिनो से डाइजोनियम लवणों का निर्माण होता है, सो डाइजनो डाइजोनाइजेशन, डायो डाइजोनाइजेशन आपके कहलाता है। नेक्स्ट नंबर तो हाफमैन ब्रोमाइड क्षरण प्रतिक्रिया का उपयोग अमीन तैयार करने के लिए किया जाता है, तो प्राथमिक अमीन तैयार करने के लिए किया जाता है, प्राथमिक अमीन। नेक्स्ट बात निम्नलिखित में से कौन सा पॉलीसेकेराइड नहीं, तो जाइलोज आपके पॉलीसेकेराइड नहीं है। हेलोफॉर्म्स मीथेन के ट्राई हेलोजन व्युत्पन्न, haloforms are trihalogen derivation from derivation of methane. Next अगर बात करूँ तो प्राथमिक एरोमेटिक अमाइन की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म 55 नंबर क्वेश्चन का आपके आंसर हो जाता है Carbylamine reaction, carbylamine reaction. Next अगर बात करें दर और दर स्थिरांक 56 नंबर की इकाई इसके लिए समान होती है, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए समान होती है। दो लीटर घोल में 9.8 ग्राम H two S O four आपके उपस्थित हैं, तो घोल की मोललता 57 नंबर क्वेश्चन का आपके बी ऑप्शन राइट हो जाए zero point zero five. Next अगर मैं बात करूँ तो डीडीटी तैयार किया जाता है जब क्लोरोबेंजीन को निम्नलिखित के साथ अभिक्रिया कराई जाती है, तो C C L three C H O इसका राइट आंसर हो जाता है। 58 नंबर का बी ऑप्शन राइट है। विटामिन बी सिक्स की अपर्याप्त मात्रा के कारण होने वाली बीमारी, सो विटामिन बी सिक्स पायराडॉक्सिन जिसे हम कहते हैं, इसकी कमी से आपको दौरे कन्वल्जन देखने को मिलते हैं। और आपको पता ही है कन्वल्जन और भी बहुत सारी टर्म है जो एक जैसी होती हैं, उसके बारे में तो हम कभी बात करेंगे आगे, आप नर्सिंग में आओगे तब। निम्नलिखित में से किससे ग्रीन विट्रोल के नाम से जाना जाता है, तो F E S O four seven S two आपको और इसका राइट आंसर हो जाता है सिक्सटी नंबर क्वेश्चन का। एफ ई टू प्लस इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पूछी है आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉनों की, तो इसमें चार होती है। सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन का आपके आंसर हो जाता है ए फोर। नेक्स्ट नंबर बात करूँ तो सिक्सटी टू यौगिक आयन आपके किस क्षेत्र से संबंधित है, तो ये फोटोग्राफी, फोटोग्राफी सिक्सटी टू नंबर का आंसर हो जाता है D, the complex ion A G S two O three two three minus is associated which field है, सो डी आंसर आपके राइट हो जाता है। एस एन टू तंत्र के लिए निम्नलिखित हैलाइडों की प्रतिक्रियाशीलता का क्रम है, so first degree, two degree and third degree. The correct order of reactivity of following halides for S N two mechanism. तो नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन, अनुबंध समावयवता उन यौगिकों में देखी जाती है जिनमें एम्बिडेंट लिगेंड होता है, उभयजंतुक लिगेंड होता है। अभिक्रिया दर स्थिरांक पर तापमान के प्रभाव की व्याख्या किसने की थी, तो आपके आर्हेनियस के ने की थी, आर्हेनियस ने की थी, आर्हेनियस ने की थी आपके अभिक्रिया दर स्थिरांक पर तापमान के प्रभाव की व्याख्या। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो यदि लॉग के बनाम वन बाई टी क्या है प्लॉट सीधी रेखा देता है तो ढलान का मान, तो इसका डायरेक्ट फार्मूला आपको याद होना चाहिए, डी आपके right answer minus E A upon two point three zero three. Next biology पे आ जाते हैं। बायोलॉजी में आपके सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन, बीजान का शरीर के भीतर किस स्थान पर जुड़ा होता है, so hilum. The body of ovule is fused with the funicle at hilum. जलकुंभी और जल कमल, सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन, जलकुंभी और जल कमल में परागण किसके द्वारा होता है, pollination in water आपके इसमें होता है कीट अथवा हवा, इंसेक्ट और विंड। अगर बात करूँ सर्टोली कोशिकाओं में वीर्य निकालने, नलिकाओं को गुहा में शुक्राणु के निकलने की प्रक्रिया को आप क्या कहते हैं? स्पर्मिएशन, स्पर्मिएशन याद रखिएगा। सिक्सटी नाइन नंबर याद तो अब रखने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि आपने पास कर दिया है, अब तो जो हो चुका हो चुका। अब सिक्सटी नाइन नंबर का आपके आंसर हो जाता है बी। सेवेंटी नंबर के सेवेंटी नंबर क्वेश्चन से जन्म के बाद आपके कोलेस्ट्रॉम जो स्तन ग्रंथियों से स्रावित होता है, इसमें प्रचुर मात्रा में आपके आई जी ए एंटीबॉडीज पाई जाती हैं, आपको पता ही है। निम्नलिखित में से कौन एक आदर्श गर्भ निरोधक की विशेषता नहीं है? तो आपका ऑप्शन नंबर बी इरिवर्सिबल। जितने भी अनचेंजेबल या फिर अपरिवर्तनीय वाले ऑप्शन थे ना, वो सारे राइट आ गए। जो तुक्का वाले मैंने बनाया था ना वीडियो, वो एकदम से यहाँ पे आपके सही बैठ गया। तो जिनने वो फॉलो किया ना उनके तो बल्ले बल्ले हो गई। नेक्स्ट अगर बात करो seventy two number question, phenotypic और जीनोटिपिक अनुपात निम्नलिखित के मामले में समान है, तो अपूर्ण प्रभुत्व incomplete dominance. Seventy two number question का आपके आंसर है phenotypic and genotypic ratio is similar in case of incomplete dominance. Next अगर मैं बात करूँ तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम की विशेषता पूछी है, karyotype. Klinefelter syndrome is characterized by karyotype of X X Y. Next अगर बात करूँ सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, पॉलीसिट्रो क्या पूछा है आपके, पॉलीसिस्ट्रोनिक मैसेंजर आरएनए आपके usually occurs in both A and B, bacteria में एंड प्रोकैरियोट्स, इसमें बोथ ए एंड बी होता है। मैंने आपको बताया था जितने भी ऑल ऑफ एबो वाले क्वेश्चन है ना उसमें आपको, और दोनों ए और बी दे रखा है उसमें भी आपको वो सेलेक्ट करके आना है, और जिसमें नन ऑफ दीज आए हैं उसमें आपको वो सेलेक्ट नहीं करना। अभी आपने ऊपर क्वेश्चन देखा ही था। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या है, मानव जीनोम परियोजना में पूर्णतः अनुक्रमित होने वाला आपके मानव गुणसूत्र कौन सा था, तो गुणसूत्र एक आपके सम अमीनो एसिड्स आपके सेवेंटी सिक्स नंबर सेवेंटी फाइव का आपके ए ऑप्शन राइट है। Seventy six some amino acid are coded by more than one codon, hence the genetic code is degenerate. Genetic code is degenerate, आनुवंशिक कोड है आपके डीजनरेट। नेक्स्ट मैं बात करूं तो पृथ्वी पर पहला जीवन रूप था तो कोमो chemo heterotroph, chemo heterotroph, chemo heterotroph. The first life form on earth was a chemo heterotroph. Next आपके 78 नंबर क्वेश्चन आ जाता है, which species is believed to be first to use stone tools, तो हो आपके इसमें आंसर आ जाता है Homo habilis, the first ever human who use आपके स्टोन टूल्स। नेक्स्ट अगर बात करूँ 79 नंबर क्वेश्चन की, तो which of the following is affected by the infection of Wuchereria, Wuchereria bancrofti. So 79 number question का आपके आंसर हो जाता है लसिका वाहिनी, लिम्फेटिक वेसल्स, लिम्फेटिक वेसल्स। एड्स की व्यापक रूप की पहचान की जाती है, so AIDS is widely diagnosed by ELISA, वो पता ही है।
अब हम लोग देख लेते हैं आपके 81 number question, which of the following is आपके ओपियोडिक मादक पदार्थ हैं। सो इसका आपके आंसर हो जाता है 81 नंबर का morphine. Morphine smack is a drug obtained from the latex of Papaver somniferum. Papaver somniferum के लेटेक्स से प्राप्त होता है। रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने के लिए प्रयुक्त स्टेनिन कहाँ से निकाले जाते हैं? सो यीस्ट से निकाले जाते हैं। 83 नंबर का क्वेश्चन का आंसर हो जाता है C yeast. Which of the following is the first step of sewage treatment? So sewage उपचार का पहला आपका चरण क्या है? सो अवसादन, सेडिमेंटेशन। बैक्यूलोवायरस नहीं दिखते हैं, गैर लक्षित रोगजनकों पर प्रभाव। 85 number question, baculovirus do not show effects on non target pathogens. Next अगर मैं बात करूं 86 नंबर का आपके निम्नलिखित में से कौन सा क्लोनिंग वेक्टर नहीं है? तो साल first, which of the following not a cloning vector. 86 number का आपके आंसर हो जाता है बी साल फर्स्ट। आनुवंशिक पदार्थ को अलग करते समय शुद्ध डीएनए को अवक्षेपित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला रसायन है। So during isolation of genetic material the chemical use to precipitate आपके out the purified DNA is chilled ethanol. Chilled ethanol, वाह वर्ड वर्ड ठंडा इथेनॉल। नेक्स्ट आपके आ जाता है ई को आर आई में आर अक्सर किसके लिए यूज होता है? So name of strain. 88 का आपके सी ऑप्शन राइट है। आर एन ए आई तकनीक में जीन का निम्न का उपयोग करके निष्तमद किया जाता है। So D S R N A. In R N A techniques G N S are silenced using D S R N A. Next आपके क्वेश्चन आता है, एक वर्णांध पुरुष और एक सामान्य महिला के बीच विवाह से क्या होता है? So a marriage between a colour blind man and a normal woman produced 50% colour blind son and 50% normal sons. कलश के आकार की जनसंख्या आयु पिरामिड दर्शाता है। 91 नंबर का क्वेश्चन है, घटती जनसंख्या, डिक्लाइन पॉपुलेशन एंड। नेक्स्ट आपके क्वेश्चन होता है बायोमास का उल्टा पिरामिड किस पारिस्थितिक तंत्र में पाया जाता है? Inverted pyramid of biomass can be found in which ecosystem? So समुद्री आपके इसका राइट आंसर हो जाता है 92 नंबर क्वेश्चन का। 93 किसी घास के मैदान में खरगोश द्वारा नए कार्बनिक पदार्थ के निर्माण की दर कहलाती है। So second reproductivity, the rate of formation of new organic matter by rabbit in a grassland is called second reproductivity. Next आपका 94 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आपके सही है? Which of the following is correct? So Steller की समुद्री गाय एक विलुप्त जानवर है। आपके एनसीईआरटी से सीधी ही लाइन आपको पूछी जा गई है सारे के सारे क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके 95 नंबर आपके आता है proliferation of endometrium during follicular phase is carried out by estrogen. You know estrogen इसका राइट आंसर है। 96 नंबर क्वेश्चन का आंसर आ जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा पीसीआर तकनीक में आवश्यक नहीं है? तो हेलिकेज एंजाइम आपके पीसीआर तकनीक में इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। सो, अब गिफ्ट से भी क्वेश्चन आया है। गैमीट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर नामक टेक्निक जो है उनमें महिलाओं के लिए अनुशंसित है। Is recommended for those females who fail in produce ovum, जो ओवम प्रोड्यूस नहीं कर पाते उनके लिए गिफ्ट है ये। 97 नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। निम्नलिखित में से किसमें परिपक्व बीज में भ्रूणपोष बना रहता है? सो अरंडी। In which of the following endosperm perish and mature seed. तो इसमें आपका कैस्टर आ जाता है राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम आर स्ट्रेन बैक्टीरिया को एस स्ट्रेन में बदलने से रोकता है? Which of the following enzyme inhibit transformation of R strain bacteria to S strain. So इसका आपके राइट आंसर हो जाता है DNase enzyme. Right answer DNase. Next आपके एंड लास्ट वन इज किसी क्षेत्र में किसी भी समय पोषी स्तर पर जीवित पदार्थ का द्रव्यमान आपकी खड़ी फसल कहलाता है। बहुत ही इजी क्वेश्चंस और आपकी एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन पूछी गई है। सो गाइस आपके टाइम हो चुका है 22 मिनट्स का। Thanks for watching. Please subscribe the channel, press the bell icon for the notifications. Thank you.